Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज हम बनाएंगे stuffed टमाटर की मज़ेदार सब्जी जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए इस टेस्टी सब्जी को बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पर मीडियम साइज़ के छः टमाटर लिए हैं। तो सबसे पहले टमाटर का ऊपर वाला थोड़ा सा पार्ट कट करके अलग कर देंगे और अब हम इसके अंदर से सारा पल्प निकाल लेंगे। तो इस तरह से हमें टमाटर से सारा पल्प निकाल लेना है। यहाँ हमने सारे टमाटर का पल्प निकाल लिया है और इसे हम फेंकेंगे नहीं, इसका यूज़ हम ग्रेवी बनाने के लिए करेंगे। और अब एक बाउल में हमने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, जिसे बॉईल करके छिलका निकाल कर मैश कर लिया है। और अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ी सी किशमिश डाल देंगे। और अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो आलू की सूखी सब्जी बनाकर भी स्टफिंग तैयार कर सकते हैं, या तो फिर पनीर से तैयार कर सकते हैं, या तो फिर गोभी या किसी भी प्रकार की सब्जी को कद्दूकस करके उसे फ्राई करके स्टफिंग बना सकते हैं। आप अपनी मनपसंद किसी भी प्रकार की स्टफिंग बनाइए, यह सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और अब हम इस स्टफिंग को टमाटर के अंदर फिल कर देंगे। तो इसी तरह से हमें एक एक करके सारे टमाटर में स्टफिंग डाल देनी है। स्टफिंग को थोड़ा उंगली से इस तरह से प्रेस करते हुए अंदर अच्छी तरह से डाल देंगे। और अब हमने यहाँ सारे टमाटर में स्टफिंग फिल कर दी है। हमने यहाँ दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसे बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, एक इंच का अदरक का टुकड़ा जिसे कि छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लिया है, पाँच से छः काजू। और अब इन सब का हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। और ये प्याज का पेस्ट हमने बना लिया है। और अब ये जो टमाटर से पल्प निकला था इसका हम पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ हमने एक कढ़ाई ली है, तो उसमें एक चम्मच ऑयल डाल देंगे। और जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें एक एक करके सारे टमाटर रख देंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इन्हें ढककर तीन मिनट तक के लिए पकने देंगे। इन्हें पकाते हुए हमें तीन मिनट हो चुके हैं, तो अब हम इसका साइड चेंज कर देते हैं। और साइड चेंज करने के बाद इन्हें हम ढककर फिर से तीन मिनट तक पकाएंगे। और इन्हें पकाते हुए हमें तीन मिनट हो चुके हैं, तो फिर से अब हम इनका साइड चेंज कर देते हैं। तो इसी तरह से साइड चेंज करते हुए हमें इन्हें अच्छी तरह से पका लेना है। तीन से चार बार साइड चेंज करते हुए हम इन्हें अच्छी तरह से पका लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखना है और इन्हें पकाने में दस से बारह मिनट का समय लगता है। यह अच्छी तरह से पक चुके हैं और इन्हें हमने निकाल लिया है। अब कढ़ाई में हमने पाँच से छः चम्मच ऑयल गरम कर लिया है। इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, एक हरी मिर्च, पाँच से छः लौंग, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दो इलायची। अब इसमें हम प्याज का पेस्ट डाल देंगे और पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। प्याज में नमक पहले डाल देने से प्याज बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। जब प्याज गुलाबी कलर की हो जाए और तेल छोड़ने लगे, तब तक इसे हमें भूनना है। अब इसमें हम एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच देगी मिर्च। देगी मिर्च डालने से इसमें बहुत अच्छा कलर आएगा। दो चम्मच धनिया पाउडर और आधा मिनट तक इन्हें अच्छी तरह से भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। और अब इसमें हम टमाटर का पेस्ट डाल देंगे और दो से तीन मिनट तक इसे भून लेंगे। और यह सारे मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं तो अब इसमें हम एक कप पानी डाल देंगे। तो आपको ग्रेवी गाढ़ी या पतली जैसी रखना उस हिसाब से पानी डालिए। अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच कसूरी मेथी डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। और अब इसे ढककर दो मिनट तक पकने देंगे। अब इसे पकाते हुए हमें दो मिनट हो चुका है और इसमें अच्छा उबाल भी आ चुका है। तो अब इसमें हम धनिया पत्ती डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम ये टमाटर डाल देंगे और ढककर इन्हें तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। और इन्हें पकाते हुए हमें तीन मिनट हो चुके हैं। तो इसे एक प्लेट में या बाउल में निकाल लेते हैं और हरा धनिया से गार्निश कर देते हैं। तो लीजिए हमारी सुपर टेस्टी स्टफ्ड टमाटर की सब्ज़ी बनकर रेडी है। I hope कि आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.